वक्त हमारे साथ योगी गुरू बाबा रामदेव हैं जो खास बात चीत करने के लिए मौजूद है सर मेरट में आप कपड़े का ये शोरूम है उद्गाटन किया विदेशी कमपनिया खास तोर से इस वक्त बहुत शोर पे हैं तो किस तरीके से आप तक्कर देंगे ली एडिडाइस प्यूमा सुपर ड्राइ जारा जितने भी विदेशी कमपनिया उनसे दो से तीन गोना सस्ते दाम पर हम पतंदली के प्रोडेक्स उपलब्द करा रहे हैं वर्ल्ड क्लास क्वालिटी के प्रोडेक्स हैं एको फ्रेंडली हैं जो एंटी मैक्रोवेल प्रोपर्टी के साथ हैं ये भी प्रोटेक्शन है बास से लेकर के भारत के छोटे छोटे गाउं में बसने वाले बुनकरों से लेकर के माने हम देश के हजारों लाखों बुनकरों के हाथों को रोजगार उनको समरिध्य का अवसर प्रदान कर रहे हैं क्वालिटी हमारी ये प्राइज हमने अपने कंट्रोल में रखा है और ये साड़े तीन हजार वस्तरों का कलेक्शन इसमें बच्छों से लेकर के योगा और स्पोर्ट्स माने जिनको एक्टिव वेर कहते हैं साधी ब्याह के कपड़ों से लेकर के ऑफिस की ड्रेस से लेकर के कैज्वल ड्रेस से लेकर के और जूते चपल बैल्ट से लेकर के और अन्मेंटर ज्वल्री तक माने साड़े तीन हजार विकल्प एक छट के नीचे आस्ता संसकार लेफिट के ब्रैंड के नीचे मिल रहे हैं यह एक बहुत बड़ी सोगात है उत्रप्रदेश के लोगों के लिए और मेरट में उत्रप्रदेश का यह पहला हाँ लखनों बनारस इलाबाद गोरकपुर और सहरों में हम जाएंगे सुत्रपात स्वदेशी करांती का परिधान के इस सम्मान और सभीमान का यहां मेरट से हुआ है अभी जो है नसीरुद्दीन शाह के बयान पे पूरे देश में बवाल मचा हुआ है बाबा राम देव का क्या कहना है नसीरुद्दीन साफ से यहां से सोरत पाई यहां से दोलत पाई और उसके बाद देश को गाली देते हैं ये देश के साथ धोखा और गद्दारी में मानता हूँ और देश के दुश्मन देश हैं, आलोचक हैं उनको एक मोका मिलता है इस तरह के बयानों से मुझे लगता है उनको अपने बयान पर माफी मांगनी चाहिए और जिनको समाज बड़ा बनाता है देश ने जिनको बड़ा बनाया उनको इस तरह की बचकानी हरकतों से बाजाना है गाय के नाम पर जो राजनीती हो रही है इस पर आप कुछ कहांगे गो माता, मानवता, भारत माता सब बचने चाहिए और किसी भी प्रकार के जो anti-social element कोई भी दूरब अटना करते हैं उसके अपर सरकार और समाज को उनका बहिस्कार करना चाहिए और उसके उपर जो कारवई ऐसी होनी चाहिए कि सबक मिले दूसरे anti-social elements को जम्मू कश्मीर में हाला सुधने का नाम नहीं ले रहा है अब देश में समस्चे हैं तो चार उत्रा मोबाई खड़िये हैं हम तो यही देख रहे हैं कि मोदी जी ने जो कहा है कि हम एक भारत अस्रेष्ट भारत दिव्य भव्य भारत न्यू इंडिया बनाएंगे तो उमीद करते हैं कि पहले भी जो उन्होंने अभियान चलाया आतंक से माइनौर्टी के साथ हम काम करते हैं देखे पाकिस्तान में मुसल्मानों की बहुत खराब हालत है वहां के जो घरीब लोग है उन्हों जिस तरह से बेवसिल आचारे में जी रहे हिंदुस्तान में तो वैसा एक भी मुसल्मान नहीं जी रहा है उनका अपने हिंदुस्ता इस की बजाया देखनі के बजाए घुद बें करए-पसि में पहुंचे लाए अपना दीज देखना चाहिए हनुमान जी के नाम पर जो राजनीती चल लाई है खास तोर से सब्ताधारी के नेता बयां दे रहा है हनुमान जी को जाती में घजीतिना ये अपने महापुर्षों का अपमान है हमारा किरदार सरुदली और निर्दली ये रहेगा और हम चाहेंगे कि टरक्र अच्छी होने चाहिए और जो ताकत वर रहा है उजीतना चाहिए हमारे साथ योग गुरू बाबा रामदे उने जिन्हों ने खुल कर इजहार किया और सारी चीजों पर अपनी राय का